ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम शांति शांति शांति। श्री रामचरितमानस के रचयिता गोस्वामी तुलसीदास महाराज अपने आरंभिक जीवन में एक सामान्य व्यक्ति थे और जब उनका विवाह हुआ, विवाह होने के बाद में उन्हें अपनी पत्नी से आसक्ति बहुत अधिक हो गई। यानी पत्नी को वो छोड़ना नहीं चाहते थे बिल्कुल एक क्षण के लिए भी, घूमते रहते थे उनके इर्द गिर्द, जिसे हम मोह कह सकते हैं, मोह कलिल। अचानक एक दिन पत्नी को अपने मायके जाना पड़ा। मायके जाने के बाद में जब तुलसीदास को दो तीन दिन हो गए तो उन्हें ऐसा लगा कि मेरा तो जीवन वीरान हो गया है। वो पत्नी के मोह में अपने ससुराल जाने के लिए विचार करने लगे और उन्हें जब कुछ नहीं सूझा तो उन्होंने सायंकाल का समय हो रहा था तो तुरंत ही वो निकल गए अपनी पत्नी से मिलने के लिए पत्नी के मायके। मौसम वर्षा का हो, हो, हो रहा था, आकाश में बादल भी थे और वो निकल पड़े। उन्हें कुछ नहीं सूझ रहा था, केवल उनके मानस पटल पर केवल अपनी पत्नी की छवि थी। नदी पार, जब नदी के पास पहुंच गए तो क्योंकि बीच में नदी आती थी, नदी को पार कैसे किया जाए, तो उन्होंने मन में विचार किया अब क्या करें, कोई है भी नहीं आसपास में कोई। उन्होंने एक छोट उनको एक छोटी सी नौका दिखाई पड़ी और वो अंधेरे में उन्होंने कहा कि ये नौका भी हो सकती है और लकड़ी का बड़ा लट्ठा भी हो सकता है, छोटी नौका का मतलब लट्ठा भी हो सकता है। तो उन्होंने उस आवेश में आकर के उन्होंने किसी के नाव की पतवार पकड़ी और उस नदी को उस पतवार से उस उसके सहारे वो नदी पार निकल गए। वास्तव में ये ये तो न तो कोई नौका थी, न कोई ये लकड़ी का लट्ठा था, ये था शव बह रहा था किसी व्यक्ति का। उन्हें इतना भान नहीं रहा, मोह के कारण इतना भान नहीं रहा कि ये शव है, उसको छूने से या उसको बैठने से पता तो लग सकता था, लेकिन उन्हें इसका भान ही नहीं रहा। उनकी जो दृष्टि थी केवल पत्नी के रूप में थी। कल ये न, उन्होंने नदी पार कर लिया, इसका उन्हें पता ही नहीं चला तब सुबह तक। जब वहाँ पहुँचे तो रात हो चुकी थी, अंधेरा हो चुका था और उनके ससुराल वालों ने भोजन करने के बाद में सब वो रात्रि विश्राम के लिए सोने के लिए चले गए थे। और पत्नी का जो कमरा था वो ऊपर दूसरे मंजिल में था, छोटा सा मकान हो था। तो उन्होंने कहा कि मैं बिना नीचे वालों को बताए हुए ऊपर कैसे पहुंचूं।
कोई साधन था नहीं, सीढ़ी भी नहीं थी। उनको एक उसमें एक रस्सी लटकते हुए दिखाई पड़ी, जो कि रस्सी नहीं थी, वो सर्प लटक रहा था। बरसात का सीजन था। उसको पकड़ कर कर के वो सीधे दूसरे मंजिल में चढ़ गए। ये उनको भान नहीं रहा कि सर्प लचीला होता है या इसमें ये ये इसकी त्वचा बिल्कुल चिकनी होती है, ये भान ही नहीं रहा उन्हें। जब वो ऊपर पहुँचे तो उन्होंने अपनी पत्नी का दरवाज़ा जब खटखटाया धीरे से, तो पत्नी को आश्चर्य हुआ कि इतनी रात्रि में कौन आया हुआ है। तो जैसे ही उसने, उन्होंने दरवाज़ा खोला पत्नी ने, तो उन्होंने देखा कि ये तो मेरे पति हैं, तुलसीदास हैं। तो कहें कि दैवी विधान के अनुसार में तुलसीदास के कल्याण के लिए अगर कहें कि तुरंत पत्नी के मुख से एक दोहा निकल गया, अस्थि चर्ममयी देह मम तामे ऐसी प्रीति, ऐसी प्रीति जो श्री राम होत न तो भव भीति। कि मेरा जो हाड़ मांस का जो शरीर है, इससे तुम्हें इतनी जो प्रीति हो रही है, जबकि एक क्षणभंगुर है, आज ये सुंदर है कल को नहीं रहेगा। अगर यही प्रीति जो जितनी तुमने ये प्रगाढ़ प्रीति तुमने मेरे शरीर पर की है, अगर यही राम के राम के प्रति अगर की होगी, इतनी लगन राम जी के प्रति अगर होती, तो तुम्हें भवसागर पार हो जाता, भवसागर का भय तुम्हें नहीं रहता। तो तुलसीदास के महाराज की तुरंत अंदर की आंखें खुल गई। उन्होंने वो विचारमग्न हो गए कि आखिर क्या कारण है कि मैंने एक सर्प को नहीं पहचान पाया, उसको रस्सी मान बैठा, शव को नहीं पहचान पाया, उसको मैं लकड़ी का लट्ठा मान बैठा, और इतनी रात को मैं यहाँ आया हुआ हूँ, न कोई भय है न कोई इत्यादि है। उन्होंने ऐसा प्रतीत हुआ कि जैसे कि उनके पिछले जन्मों के शुभ पुण्य उदय होंगे, हो गए होंगे अचानक, अनंत जन्मों के शुभ पुण्य उदय हो गए। और तुलसीदास जी वहाँ से तुरंत उसी समय में लौट के आ गए। और लौटने के बाद में आज तुलसीदास जी का जो चरित्र है, पावन चरित्र हमारे पास में रामचरितमानस के रूप में निरंतर हमारे पास में विद्यमान रहता है। तो कहने का तात्पर्य है कि मोह की सरिता को जो नदियाँ हैं ना, भयंकर नदियाँ, जिसमें अनेक प्रकार के जलीय जंतु, काम के, क्रोध है, राग इत्यादि के जो जलीय जंतु हैं, इस भयंकर नदी को पार करने के लिए सबके पास में शक्ति है, लेकिन उस ओर जाने के लिए हमें अपनी, अपना जो संकल्प शक्ति है उसे प्रबल बनाना होगा। तन में मन शिव संकल्प मस्तु। अरे मन, मेरा मन शुभ संकल्पों वाला हो। शिव संकल्प का तात्पर्य है कि वो संकल्प जिससे कि मोक्ष की प्राप्ति हो जाए।